दोस्तों airtel और jio का रिचार्ज महंगा हो चुका है। आप दोस्तों अगर ये सोच रहे हैं कि हम airtel की सिम यूज करें या jio की सिम यूज करें, कौन से सिम में सस्ता प्लान है, सस्ता रिचार्ज है, आइए इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी बताएंगे। तो आप वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहेगा। वीडियो अगर पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों हम आपको बता दें कि हम airtel की यहाँ पर रिचार्ज प्लान आपको दिखा दें कि यहाँ पर कितना बढ़ा हुआ है रिचार्ज, कितना रिचार्ज पहले था और कितना बढ़ा हुआ है, आइए आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको देख सकते हैं कि एक सौ उन्यासी रुपये का जो रिचार्ज प्लान था वो एक सौ निन्यानवे रुपये बढ़ा दिया गया है, एक सौ निन्यानवे रुपये कर दिया गया है। और जो यहाँ पर देख सकते हैं कि दो सौ पैंसठ रुपये वाला रिचार्ज था वो दो सौ निन्यानवे रुपये कर दिया गया है। और यहाँ पर तीन सौ निन्यानवे रुपये जो था वो चार सौ उनचास रुपये कर दिया गया है। यहाँ पर आप पूरी लिस्ट यहाँ पर airtel की देख सकते हैं। अगर हम बात करें दोस्तों jio में कितना रिचार्ज बढ़ा हुआ है उसको आपको हम दिखा दें। और यहाँ पर दोस्तों आपको हम दिखा दें कि jio का रिचार्ज कितना महंगा हुआ है। जो एक दो सौ एक सौ पचपन रुपए का रिचार्ज था वो एक सौ नवासी रुपए का हो चुका है। जो दो सौ नौ रुपए का रिचार्ज पहले था वो दो सौ उनचास रुपए कर दिया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं दो सौ उनतालीस रुपए का जो रिचार्ज प्लान था दो सौ निन्यानवे रुपए कर दिया गया है। जो कि दोस्तों यहाँ पर आप तीन सौ निन्यानवे रुपए वाला देख सकते हैं कि चार सौ उनचास रुपए कर दिया गया है। अगर चौरासी दिन वाले यहाँ पर बात करें तो जो छह सौ छेछठ रुपए का रिचार्ज प्लान था वो यहाँ पर सात सौ निन्यानवे रुपए यहाँ पर कर दिए गए हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और जो सात सौ उन्नीस रुपए वाला रिचार्ज था वो दोस्तों आठ सौ उनसठ रुपए के यहाँ पर कर दिया गया है। मैं सभी पॉपुलर जो रिचार्ज ज़्यादातर लोग कराते थे वही रिचार्ज प्लान बता रहा हूं, जो कि आप जो भी रिचार्ज प्लान कराते थे यहाँ पर आप लिस्ट देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको पूरी जानकारी यहाँ पर देखने को मिल जाएगी कि अट्ठाईस दिन वाला जो रिचार्ज कराते थे, जो छप्पन दिन वाला कराते थे, जो चौरासी दिन वाला रिचार्ज प्लान कराते थे, सभी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर पूरा यहाँ पर लिस्ट भी आपको देखने को मिल जा रही है। यहाँ पर ये सभी jio की है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये airtel का यहाँ पर लिस्ट है, जो कि पहले वाला जो रिचार्ज था, जो अब रिचार्ज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। आप इसी में कंपैरिजन कर सकते हैं कौन सी सिम में रिचार्ज सस्ता है, यहाँ पर आप खुद आप डिसाइड करके अपना सिम यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों यही थी आपको बताना था कि कौन से सिम में कितना रिचार्ज बढ़ा हुआ है, आपको हमने बता दिया। अगर दोस्तों ये वीडियो पसंद आ गई तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार विजिट करो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में किसी और नई वीडियो नई टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।